बिसमिल्लार अख्मान रुकीम, असलाम अलेकूम, वल्कम टू बाइक मेट फीके जन्में, बताने के जरूर तो नहीं है, मेरे बैक पर आप देख सकते हैं, इस वक्त हमारे पास तीन किसम के क्वाड बाइक्स कड़े हैं वीडियो स्टाट करने से पहले आप लाइक करना चाहते हैं, तो आप इने कांटेक्ट कीजिए, चलिए बढ़ते हैं, बाइक्स की जानेब, और सबसे परे मैं आपको बताना चाहूँगा, इस वक्त हमारे पास तीन वेरियंट मौजूद हैं, यहाँ पर यह 150 CC हमारे साथ और इसमें काफी सारी मजीद भी हमारे पास कलर स्कीम्स मौजूद हैं, सेकंडली यहाँ पर हमारे पास आजाता है 110, और यह आर्मी ग्रीन इस वक्त कलर में मौजूद है, और इसी तरह हमारे पास चोटे बच्चों के लिए अवेलिबल है 80 CC, और इस पर चोटे बच्चे, इस पर राइट कर सकते हैं, और Specially, सबसे पहले जानते हैं 80 W का मतलब की होताए, 80 W बाइक्स वो होते हैं जञे हम कहते हैं All Trend V Block, जो हर कसम की सता पर काम करते हैं, और जा सकते हैं पहाडों में, मतलब बिल्कुल steep पहाडों पर नहीं, लेकिन कफे सारी जगों ऐसी होती हैं पर नंचनल जो टू विलर है वो नहीं जाता लेकिन ये कौाइड बाइक वहां पे चले जाते हैं आराम से दूसरी चीज़ की होती है कि ये बाइक वैसे अपने वजन में भी कौाइट लाइट होते हैं तो खुदा ना खाल सके हैं भी भाइक फंस जाता तो आप बड़े आरा से फिर हम जाएंगे वक्तन फर वक्तन हम एंड में जाकर रिविव करेंगे चोटे बच्छों के कौाइड बाइक को तो होफुली आपको ये रिविव पसंद आएगा और अगर अगर अब भी आप इस चैनल पर नहीं हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक के वक्त ये आपको एडवेंचर का मज़ा आपका और दोबाला हो जाता है और ये रोड को बहुत अच्छे से इलूमिनेट भी कर देती हैं आगे हमें इसके साथ साथ हेलो जेन लेंप्स भी मिल जाते हैं जो इसके साथ आ जाते हैं और ये आपको एग्जैक्ली सिक्स पर हमें 19x7 के टायर मिल जाते हैं फरंट पर देख सकते हैं हमें मिल जाते हैं डूल शॉक्स और ये अडवेंचरिस बाइक है तो काफी सारे बंस और गरह में लगए ये बाइक और उसको अबजाव करने के लिए इनोंने हाइडरॉलिक शॉक्स दिये हुए साथ फरंट रॉलिक शॉक्स दिया है इनोंने पीछे और चुंकि इसका सारा वजन आगे की तरफ होता है तो इसलिए पीछे इनोंने मोनो शॉक्स दिया है रेर टायर देखें तो आप एक सीज़ नोटिस करेंगे कि थोड़ा सा चोटा है फ्रंट टायर से इसकी जो प्रोफाइल है वो इस टायर हैस इस ओन डिस्क ब्रेक अवर हे अट दा फ्रंट जैसे अगर आप देख सकते हैं और इसी तरह रेर में भी हमें सिंगल पिस्टन के लिपर के साथ डिस्क ब्रेक मिल जाती है अगर इंजिन की बात की जाए तो यह 150 CC इंजिन जॉंक्शन का इंजिन है इसमें जो यह रिपे आफ बीचायों देख सकते हैं आपको डूल एक्जास नहररा ने डूल एक्जास के साथ अविलिबल है और यह इसकी लूप में भी काफी आघ्रेसफ ननाफ और बहुत खुब सूरत लग़ता है फ्रुप फ्रंट आप डेख सकते हैं आपको आर प्याफा अमीट साइट पे अगर आप डोंट भी फूल विद इस हैनल बार ये जस हैनल बार है एक्सलेटर के नाम पर ये हमारे पास पुछ एक्सलेटर है ये आपके अंगुठे से रेस में इजाफा या कमी हो सकती है मैं आपको स्टार्ट करके भी बताऊंगा और बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है आगे बढ़ते हैं यहां पर एक चोटी सी चीज़ आप नोट कीजेगा ये जो स्क्रू आपको नजर आ रहा है ये बैसिकली स्पीड कंट्रोलर है तो अगर आप अपने किसी बच्छे को एडवंचर पे ले के जा रहे हैं साथ तो आप इसको जितना टाइट करेंग स्क्रू को उतनी स्पीड कम होगी कम होने से मतलब है आप उससे रिस्टिक्ट कर सकते हैं 30 किलो मीटर पे 40 किलो मीटर पे तो अप उससे रिस्टिक्ट कर सकते हैं according to the conditions as well तो अगर आपने अपने लिए चला ना उना वह भी आपको बताता चलू को कि अगर आपने handbrake के लिए एक जबरदस फीचर दिया गया है कि अगर आप इसको यह देख सकते हैं आप इसको नीचे पुश करेंगे तो इसी तरह हमारे पास left hand side पे भी option है अब इसे यह इसकी handbrake आप समझ लें अब यह बाइक कहीं पे भी move नहीं होगा यह अपनी जगा प आप reverse कर देंगे इसी सारे सिस्टम को यह उपर हो गया इस तरह यहां से ऐसे यह उपर नहीं हो गया और यह आपकी handbrake खत्म होगी अब आप चलने के लिए तैयार है अब हम left side पे आते हैं left hand side पे हम switch इसमब्ली में देखते हैं हमारे पास low beam high beam उसके बाद horn turn signals और दोनों साइड़ों पे हमारे पास front disc के लिए fluid आ जाता है अब इसकी sound भी थोड़ी सी चेक कर लेंगे sound के सी अगर इस भाई की mileage की बात की जाए तो यह आपको एक लिटर में 40 km सेने की सलाहियत रखता है और अगर इसकी fuel capacity की बात की जाए तो यह पौने तीन लिटर तक fuel स्टोर कर सकता है यह रहा हमारा second ATV अब इसके बारे में सबसे पहली बात यह army green color में available है और बहुत ही जबरदास इसकी एक road presence भी है सामने आप देख सकते हैं यह front में dual shocks के साथ आता है लेकिन यह 150 CC की तरह इसके hydraulic shocks नहीं यह simple shocks के साथ available है front पर आपको four lights मिल जाती है दो lights जो के standard है और दो उपर globe lights इसकी लगी है pre install है यह front पर हमें 16 by 8.7 के tire मिल जाते हैं यह 7 inch rim पर available है इसी तरह back पर भी हमें same ही tires मिल जाते हैं यह आप देख सकते हैं कि इसमें push accelerator है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह उसी तरह 150 CC की तरह इसमें भी आपको speed restrict करने के लिए एक safety feature है एक screw दिया गया है अब इसकी speed की जहां तक बात है तो यह top speed इसकी 70 km top speed है इसकी और इसकी अगर fuel की बात करें fuel capacity इसकी भी पौने 3 लिटर है और यह एक लिटर में 55 km तक देने की सलायत रखता है अब इससे start करके देखते हैं और साथ ही आपको बताया जाएगा इसकी gear transmission के बारे में भी कि यह auto transmission के साथ available है अभी एक gear जैसे कि auto गाड़ी में होता है पीछे की तरफ करेंगे तो बाइक आपका आगे की तरफ जाएगा और आगे की तरफ करेंगे तो यह reverse लग जाएगा जैसे आप देख सकते हैं पीछे जा रहा बाइक लेफ्ट स्विस्ट इस समली में हमें क्या क्या मिल जाता है जी यहां पर वही सेफटी मायर एक आपका हैंड़ेक लगाने के लिए यह आपकी हैंड़ेक लगें यहां पर बाकी हमारे पास उसी तरह नीचे सेल्ट स्टार्ट का option मौजूद है उपर हमारे पास horn है फिर light high beam low low beam turn signals सब available हो जाते हैं यहां पर रेर पर आप देख सकते हैं कि आपको dual exhaust system available है और mono shock available है और साथ ही आपको पीछे rare disc मिल जाती है single piston caliper के साथ तो यह जनाब हमारे पास छोटा packet बड़ा धमाका 80cc quad bike है यह यह adults के लिए बिल्कुल भी नहीं है यह बच्चों के लिए teenagers के लिए तो maximum weight यह carry कर सकता है 80 kg बढ़ते हैं इसकी features की जाने और सबसे पहले हम देखेंगे इसकी headlights जो हमें नजर आ रही हैं सामने यह simple headlights हैं और साथ हमें front पे आगे मिल जाते हैं projected lambs यह जैसे आप देख सकते हैं front पे हमें simple shocks मिल जाते हैं लेकिन dual shocks हैंगे और front दोनों टायरों में हमें मिल जाते हैं drum brakes front tire size की बात करें तो हमें 14.5x7 के tire मिल जाते हैं 6 inch rim के उपर rare पे हमें मिल जाते हैं 14.5x7 और वही 6 inch rim के उपर हमें यह tire मिल जाते हैं और यह tubeless tire हैं सारे right hand assembly पे अगर आप देखें तो यह हमें push accelerator मिल जाता है और साथ उसी तरह safety mirror के तोर पे हमें a screw मिल जाता है again हमारे पास यह front brake आ जाती है और साथ हमें मिल जाता है push start button back पे हमें police strip light built in मिल जाती है rare पे आपको mono shock मिल जाता है बाइक को रोकने के लिए हमें एक single piston caliper disc brake मिल जाती है और यह dual exhaust system के साथ हमें available है इसकी जो gear transmission है यह auto है यह एक लीटर में आपको 55-60 km देने की सलाहियत रखता है और अगर इसकी storage की बात करें तो यह आपको पौने तीन लीटर तक fuel store करने की गुंजाश रखता है बाइक सोचें लेकिन prices क्या है तो prices की जहां तक बात है तो यह 150 CC इस वक हमें 65,000 रुपे में available है 110 CC जो है हमारे पास यह 95,000 रुपे में available है और 80 CC जो है वह आपको 75,000 रुपे में available है अब यह बाइक सलाने के लिए एक बात जरूरी है यह वह सेफ्टी तो उसके लिए सेफ्टी में यह बहुत जरूरी है तो आपको चाहिए कि आप प्रॉपर एक helmet यूज़ करें अच्छी quality का साथ साथ आप प्रॉपर सेफ्टी गेर जरूर यूज़ करें वैसे तो हर बाइक के साथ करना चाहिए लेकिन इन बाइक्स के लिए especially क्योंके adventure बाइक्स हैं तो कुई नएई adventure ना हो जाए जो आपको किसी और adventure की तरफ ले जाए तो उसके लिए आपको make sure that you are wearing proper safety gear plus the helmet इन बाइक्स के बारे में special bike बात यह है कि यह quad bikes आपको यह freshly imported bike हैं यह refurbished नहीं है जैसे के market में आपको refurbished bikes मिल जाते हैं जो कि ठीक करके आपको बैचे जाते हैं ऐसी बात नहीं है यह fresh imports हैं सारी so thank you so very much for watching this video अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो make sure you subscribe the channel before you leave take very good care of yourself always wear the helmet assalamualaikum